नमस्कार दोस्तों, अभी अभी बहुत बड़ी खबर निकल कर सामने आई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बड़ा झटका लगा है। ये झटका कोई और नहीं, नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी ने दिया है। इस आश्चर्यचकित घटना को लेकर अब भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू में टकराव बढ़ता हुआ दिख रहा है। जी आपको बता दें, नीतीश कुमार के छह विधायकों ने नीतीश कुमार से बगावत कर दी है। जी हाँ दोस्तों, पूरे खबर के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे। वहीं एक और बड़ी खबर जो निकल कर सामने आई है, आपको बता दें, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पहले जमकर डांस किया, फिर भारतीय जनता पार्टी पर ताबड़तोड़ जमकर हमला बोला। जहाँ दोस्तों, दोनों खबरों के बारे में आपको डिटेल से जानकारी देंगे, लेकिन इससे पहले आपको क्या लगता है, क्या नए साल में बिहार में एक बार फिर से कई सीटों पर चुनाव हो सकते हैं, यानी उपचुनाव हो सकते हैं, जैसा कि जीतन राम मांझी ने दावा किया है, या फिर नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। साथ ही लाल कलर के दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी को जरूर बजाएं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, जहां एक तरफ बिहार में भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू गठबंधन से सरकार चल रही है, वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अचानक से ही नीतीश कुमार को जोरदार झटका दिया है। झटका देते हुए नीतीश कुमार यानी जेडीयू के छह विधायकों को भारतीय जनता पार्टी में शामिल करा लिया है। अब इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू में मन मुटाव बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। जी आपको बता दें, बिहार में भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू के सरकार बनाए हुए कुछ महीने ही बीते हैं, लेकिन इसी बीच जेडीयू के लिए यानी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए बुरी खबर सामने आ गई है। बिहार में सत्ता में सहयोगी भारतीय जनता पार्टी ने अपने सहयोगी पार्टी जेडीयू को झटका दे दिया है। झटका देते हुए अरुणाचल प्रदेश जेडीयू के छह विधायकों को अपनी पार्टी में शामिल कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, यह खबर ऐसे मौके पर आई है जब पटना में पार्टी के राष्ट्रीय परिषद की बैठक होने वाली है, जहां इन विधायकों को शामिल होना तय माना जा रहा था। उनके रहने का भी इंतजाम भी किया गया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इन मौके पर इन बागी विधायकों को तोड़कर अपने पार्टी में शामिल करा लिया। भारतीय जनता पार्टी ने इस कदम से नीतीश कुमार को बहुत बड़ा संदेश दे दिया है। जब दूसरे पार्टी के विधायकों से अपनी सरकार और पार्टी के सदस्यों की संख्या बढ़ानी हो तो वो सहयोगी और विरोधी का फर्क नहीं करती है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी में टकराव हो सकता है, क्योंकि वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू दोनों ने मिलकर बिहार में सरकार बनाया है। ऐसे में खुद भारतीय जनता पार्टी जब जेडीयू के विधायकों को अपने पार्टी में शामिल करा ले रही है, तो ऐसे में दोनों पार्टियों के बीच खटास होना जाहिर सी बात है। हालांकि जनता दल यूनाइटेड के तरफ से अब तक औपचारिक रूप से कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है, लेकिन पार्टी के नेताओं का कहना है कि यह कदम भारतीय जनता पार्टी के साथ संबंधों में खटास ही लेकर आएगा। इसे किसी भी तरह से शुभ संकेत नहीं माना जा सकता है। आपको बता दें, इससे पहले नागालैंड में भी पार्टी के एकमात्र विधायक को तोड़कर वहां के पूर्व मंत्री ने अपने पार्टी में शामिल कराया था। अब भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू के संबंधों के समीकरणों में बिहार चुनाव के बाद बड़ा बदलाव देखा जा रहा है। पिछले महीने में हुए बिहार चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की जेडीयू से ज्यादा सीटें आई थी। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने पहले वादा किया था कि सरकार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही होंगे और नीतीश कुमार ही बने, लेकिन अब इस पार्टनरशिप में भारतीय जनता पार्टी का दबदबा काफी बड़ा है। ऐसे में देखना यह है कि अरुणाचल में भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से नीतीश कुमार और बिहार की राजनीति पे कैसा असर पड़ता है। क्या भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी में दूरियां बढ़ सकती हैं, या फिर क्या भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से Nitishkumar NDA को छोड़ पलटी मार सकते हैं? हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने तो जेडीयू को झटका दे ही दिया है। अब देखना यह है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस पूरे मसले पर क्या बोलते हैं। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें, पश्चिम बंगाल में आने वाले साल में विधानसभा का चुनाव होना है, लेकिन इस चुनाव से पहले ममता बनर्जी का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। जी आपको बता दें, चुनाव प्रचार के दौरान ममता बनर्जी ने लोगों के साथ जमकर डांस किया। इसके बाद फिर मंच से सीधा भारतीय जनता पार्टी पर एक के बाद एक जमकर हमला बोला। जी आपको बता दें, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी इन दिनों कुछ महीनों दूर रह गए पश्चिम बंगाल विधानसभा के चुनाव की तैयारी में जुट गई है। भारतीय जनता पार्टी की यहाँ पर जबरदस्त सक्रियता के साथ साथ इस वक्त ममता बनर्जी की पार्टी अपने बागियों को पार्टी से बागी होने के संकट से भी जूझ रही है। लेकिन इस बीच ममता बनर्जी एक संगीत कार्यक्रम में हल्के फुल्के अंदाज में भी डांस करती नजर आई। लोक कलाकारों के इस कार्यक्रम में ममता बनर्जी जानी मानी संथाली नृत्यांगना बसंती हेम्ब्रम के साथ डांस करती हुई दिखाई दी। इस डांस के बाद ममता बनर्जी ने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर निशाना साधा है। पहले आप ये वीडियो देखिए, ममता बनर्जी ने कैसे संथाली नृत्यांगना के संग डांस किया है। आपको बता दें, इस कार्यक्रम में ममता बनर्जी ने कई लोक कलाकारों को सम्मानित भी किया, जिसमें संगीतकार, गायक और नृत्य कलाकार शामिल थे। कार्यक्रम में ममता बनर्जी ने संथाली डांसर बसंती हेम्ब्रम को भी सम्मानित किया है और उनके साथ डांस करती हुई दिखी, जैसा कि आपने वीडियो में देखा। हेम्ब्रम उन्हें डांस स्टेप भी दिखाती नजर आई। ममता बनर्जी उनके साथ मंच पर धीरे धीरे पैर थिरकाती हुई भी नजर आई है। हालांकि ममता यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधने में नहीं चूकी। इस कार्यक्रम के बाद मंच से उन्होंने लोगों को संबोधित किया। संबोधित करते हुए भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला किया है। जहां आपको बता दें, ममता बनर्जी ने इस कार्यक्रम में अपने एक संबोधन में भारतीय जनता पार्टी का नाम लिए बगैर ही उन्होंने कहा कि बंगाल को कभी गुजरात में नहीं बदला जा सकेगा। भारतीय जनता पार्टी बार बार बंगाल में अपने गुजरात मॉडल लाने की बात कर रही है। ममता बनर्जी का कहना है कि बंगाल ने ही राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत और देश को जय हिंद का नारा दिया है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर आउटसाइडर का टैग लगाते हुए कहा कि एक दिन पूरी दुनिया बंगाल को सलाम करेगी। बंगाल की मिट्टी जीवन का स्रोत है, हमें इस मिट्टी को बचाना है। उनका कहना है कि हमें इसमें गर्व करना है, ऐसा कोई नहीं है जो बाहर से आए और कह दे कि इस जगह को गुजरात बना देंगे। हालांकि आपको बता दें, ऐसी संभावना है कि नए साल में यानी 2021 में अप्रैल मई में बिहार विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। आपको बता दें, बिहार में विधानसभा की कुल दो सौ चौरानवे सीटें हैं और इस वक्त तृणमूल कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत के साथ बिहार में सरकार बनाई हुई है। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने के लिए पूरी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। वहीं ममता बनर्जी भी पश्चिम बंगाल की सत्ता को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहती है। आपको बता दें, इस बार पश्चिम बंगाल का चुनाव काफी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि यह चुनाव भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल के बीच कांटे का टक्कर वाला चुनाव होने वाला है। इसीलिए यह चुनाव काफी खास भी होगा। बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। जी आपको बता दें, मायावती ने भारतीय जनता पार्टी से बीजेपी नेताओं की तरह विपक्षी पार्टियों के भी नेताओं पर जो केस लगा हुआ है उनको वापस लेने की मांग की है। जी आपको बता दें, उत्तर प्रदेश मुजफ्फरनगर दंगा मामले में उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अपने तीन विधायकों के खिलाफ मुकदमे वापस करने की याचिका दायर की है। सरकार के इस फैसले के बाद से यहाँ का सियासी तापमान और भी चढ़ गया है। अब बहुजन समाजवादी पार्टी के मुखिया मायावती ने भी सभी विपक्षी पार्टियों के लोगों पर राजनीतिक द्वेष के मुकदमे वापस लेने की मांग उठाई है। मायावती ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा है कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लोगों के ऊपर राजनीतिक द्वेष की भावना से दर्ज मुकदमे वापिस होने के साथ ही सभी विपक्षी पार्टी के लोगों पर भी ऐसे दर्ज मुकदमे भी जरूर वापिस होने चाहिए। आगे लिखा गया है कि यह बीएसपी की मांग है। जी आपको बता दें, योगी सरकार ने अपने तीन विधायकों सहित अन्य नेताओं के खिलाफ दर्ज मुकदमे वापस लेने की याचिका दायर की है। इसमें संगीत सोम, सुरेश राणा, कपिल देव अग्रवाल के अलावा साध्वी प्राची का भी नाम शामिल है। इन नेताओं के खिलाफ भड़काऊ भाषण देने के अलावा सरकार प्रशासन से भिड़ने आदि का भी आरोप है। आपको बता दें, मुजफ्फरनगर के काउंसिल राजीव शर्मा ने बताया कि सभी भारतीय जनता पार्टी नेताओं के खिलाफ दर्ज मामले को वापस लेने के लिए राज्य सरकार ने कोर्ट में याचिका दाखिल की है। अब बहुजन समाजवादी पार्टी के मुखिया मायावती ने भी मांग कर दी है कि जैसे भारतीय जनता पार्टी नेताओं का यानी उनके ऊपर लगे केस वापस लेने की याचिका दाखिल की गई है, वैसे ही विपक्षी पार्टियों के नेताओं पर भी जितने केस राजनीतिक द्वेष के कारण मुकदमे लादे गए हैं उनको वापस लिया जाए। बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। जी आपको बता दें, अब महाराष्ट्र में एनसीपी और कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कांग्रेस ने एनसीपी पर निशाना साधा है। जी आपको बता दें, मुंबई में बीएमसी के चुनाव होने वाले हैं और इस चुनाव को लेकर सियासी गहमा-गहमी तेज हो गई है। 18 कांग्रेस कारपोरेटर्स एनसीपी में शामिल हो गए हैं। इन 18 कारपोरेटर्स के एनसीपी में शामिल होने के बाद कांग्रेस एनसीपी से खासी नाराज नजर आ रही है। कांग्रेस ने गुरुवार को एनसीपी पर जमकर निशाना साधा है। खास बात यह है कि कांग्रेस ने कांग्रेस के बागी पार्षदों ने बुधवार को एनसीपी का हाथ थाम लिया था। एनसीपी के पास भिवंडी निजामपुर में एक भी पार्षद नहीं था। कांग्रेस का कहना है कि महाविकास अघाड़ी सरकार के सदस्य पार्टी के विद्रोहियों को शामिल कर एनसीपी ने दुर्भाग्यपूर्ण मिसाल कायम की है। कांग्रेस प्रवक्ता और पार्टी महासचिव सचिन सावंत ने कहा कि राज्य कांग्रेस अध्यक्ष बाला साहब थोराट ने एनसीपी नेतृत्व के प्रति नाराजगी जताई है। उनका कहना है कि बुधवार को कांग्रेस के पार्षद डिप्टी सीएम अजित पवार, राज्य के एनसीपी प्रमुख जयंत पाटिल और मंत्री जितेंद्र आव्हाड की मौजूदगी में राष्ट्रीय क्रांति पार्टी में शामिल हो गए थे। अंग्रेजी वेबसाइट मिड डे से बातचीत में सावंत ने कहा कि दल बदलने वालों ने मेयर चुनाव के समय कांग्रेस में बगावत की थी। इन बागी नेताओं के चलते 90 सदस्यीय कारपोरेशन में सैंतालीस सीटों के साथ भी कांग्रेस अपना मेयर नहीं चुन पाई थी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने बागियों के खिलाफ अनुशासनहीनता दिखाने के आरोप में कार्रवाई भी शुरू कर दी है। इतना ही नहीं, पार्टी ने दल बदल कानून के तहत अधिकारियों के सामने इन्हें अयोग्य ठहराने के लिए याचिका भी दायर की है। कांग्रेस नेता का कहना है कि गठबंधन के साथी ने कांग्रेस के आदेश, विचारधारा और नीतियों का अपमान करने वाले बागियों को शामिल कर एक दुर्भाग्यपूर्ण मिसाल कायम की है।